नमस्कार मैं आपका टॉप रिपोर्टर में सौगत करता हूँ इस वीडियो में मुझे आप सभी स्टुटिंग के साथ कुछ इंफोर्मेशन शेयर करना है एम्स रिजिटिशन के बारे में तो आज की डेट है 18 फरवरी 2019 इसका ये मतलब होगा कि Generation of Code for Final Registration का डेट फिनिस हो चुका है अब आपको क्या करना होगा वो मैं आपको इस वीडियो में समझा दूँगा अब हम देखते हैं कि Final Registration यानि Payment of Fees and City Choice तो इसका डेट जो है 21 फरवरी से 12 मर्च 2019 यानि आपके पास लगभग 20 दिन जितना समय है ये Final Registration का दो स्टेप करने के लिए अब ध्यान रखिए Final Registration वो लोग कर पाएंगे जिनोंने Generation of Code किया है यानि आपने 17 फरवरी से पहले Generation of Code कर लिया था तब ही आप ये दो स्टेप कर पाएंगी अगर आपने नहीं किया है Generation of Code तो हो सकता है आपको AIMS के Health Line में Contact करना पड़े क्योंकि डेट जो है आपके लिए Extra हो सके तो ये काफी अच्छी बात है वरना इस साल आप Participate नहीं कर पाएंगे AIMS के Examination पर अब Final Registration में दो चीज आपको करनी है Payment of Fees जैसे आप Login करेंगे 21 February को आपको Fees भरनी पड़ेगी उसके साथ City Choose करना है यानि आपको Choose करना है कि आपका Examination Center कौन सी City में होगा वहाँ पर आपको Option मिलेगा 3-4 City आपको Choose करना पड़ेगा और AIMS जो है Computer का Code है उसके हिसाब से आपको City Alert की जाएगी ध्यान रखिये हो सकता है कि आपकी First Priority की City हो उसमें आपको Center ना मिले आपको थोड़ा सा दूर City से बाहर जाना पड़ेगा तो ध्यान रखिये Last Date for Final Restriction 12 मास 2019 इसके बारे में जैसे भी और भी Information मिलता है मैं आप सभी के साथ Share कर दूँगा मैं ये वीडियो यहीं समाप करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई हो और आप ऐसे वीडियो देखना चाहते हो तो नीचे जो Like का बटने जो Subscribe का बटने उन्हें दबाना ना भूलिए धन्यवाद